ये homemade organic जो हरा कलर यानी ग्रीन कलर का पानी आप देख रहे हो, इसका इस्तेमाल से सिर्फ पाँच दिनों में गुलाब के plant में आ गए अनगिनत शाखा। सिर्फ ब्रांच, नए नए ब्रांच और ग्रोथ ही नहीं आए हैं। जितना ग्रोथ आए हैं हर ग्रोथ के टिप्स में कलियां भी बन चुका है, यानी जो ब्रांच निकल के आए हैं वो डेड शूट नहीं निकल रहे हैं, ब्लाइंड शूट नहीं निकल रहे हैं। इस पानी में है 75 बेनिफिशियल यूजफुल न्यूट्रिएंट, साथ में इसमें एंजाइम भी है। Enzyme like amino acid, antioxidants, calcium, magnesium, zinc, salicylic acid, बहुत सारा न्यूट्रिएंट्स इसमें मौजूद है। साथ ही में ये rooting hormone का भी काम करते हैं, यानी नए नए रूट भी बनाते हैं। ये फंगिसाइड भी है, यानी फंगस से यानी बीमारी से plant को बचाते हैं। और भी बहुत सारा काम ये हरा पानी करते हैं rose plant के साथ साथ और भी कोई भी plant में। तो और क्या क्या काम करते हैं वीडियो में आगे जाके आपको डिटेल शेयर कर रही हूँ। rose plant यानी गुलाब plant में November month में इस तरह टॉनिक का बहुत ही ज़रूरत होता है, क्योंकि November मंथ एक परफेक्ट मंथ होता है rose plant में काफ़ी ग्रोथ लेने के लिए, यानी न्यू न्यू शाखाएं लेने के लिए। इस टाइम मौसम भी rose plant का साथ देते हैं, बहुत सारा ब्रांचेस निकल के आते हैं। अगर हम सही से rose plant को केयर करें, देखभाल करें, कुछ छोटे छोटे बात ध्यान पे रखें, तो November में जितना शाखाएं निकल के आते हैं उतना ही फूल हमारा rose plant में खिलते रहेगा अप टू मार्च महीना तक। तो rose plant यानी गुलाब plant में November मंथ में आपको कौन सा fertilizer का इस्तेमाल करना है और कौन सा कौन सा ज़रूरी काम कर लेना है, चलिए वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। जो fertilizer आपके साथ आज डिटेल शेयर करूंगी उसको इस्तेमाल से देखिए इस तरह आपके पास बहुत सारा anginat शाखाएं निकाल के आएगा आपका rose plant में। काफ़ी शाखाएं के साथ बर्ड्स भी निकल के आएगा। पर आपको करना क्या है, ये जो नया नया पत्ता एकदम बहुत ही पतले से रेड कलर जो आप नया नया ग्रोथ देख रहे हो, इसको आपको बचा के रखना है। कैसे आप बचाना है आपको, इसको आपको लगातार पानी का स्प्रे करके इस पोर्शन को आपको नमी बना के रखना है, तभी आगे जाके ये जो नया नया ब्रांच निकल के आ रहे हैं ये गुच्छों में निकल के आएगा, क्योंकि इसको इस टाइम क्या होता है, मॉइस्चर का ज़रूरत होता है। आप पानी का स्प्रे नहीं करेंगे तो उस जगह पे ड्राइनेस के कारण में जो जो नया शूट निकल के आ रहे हैं ड्राइनेस के कारण पे वहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, आगे वो ग्रोथ नहीं ले पाएगा।
और आगे किसी भी तरीके से ग्रोथ भी ले पाएगा, तभी भी उसमें जो सूट निकल के आएगा उसमें कलियां यानी बड्स नहीं बन पाएगा, यानी इसको बोलते हैं ब्लाइंड सूट और डेड सूट। वाटर स्प्रे करने के साथ साथ आपको स्प्रे करना है इमिडाक्लोप्रिड कंपोजिशन का इंसेक्टिसाइड। न्यू ग्रोथ पे कीड़ों का अटैक बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होता है, इसलिए हमको इस टाइम इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना बहुत ही ज़रूरी है। गुलाब के plant में जब आप पानी का स्प्रे करेंगे आपको सुबह के टाइम कर लेना है और जब आप इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करेंगे आपको शाम के टाइम पे करना है। सेकेंड स्टेप में देखिए आपको जो छोटा छोटा ग्रोथ आपको दिखा रही हूँ, ये ग्राफ्टिंग एरिया से निकल के आ रहे हैं, ये है बेसल सूट। तो ज़्यादा से ज़्यादा बेसल सूट लेने के लिए आपको करना क्या है, इस टाइम जब आप कोई नया पौधा लगाएंगे आपको क्या करना है, पौधा जब आप लगाएंगे आपको इस तरह देखिए ग्राफ्टिंग एरिया का नीचे तक आपको मिट्टी के अंदर होना चाहिए और एकदम मिट्टी के ऊपर ही आपको ग्राफ्टिंग पोर्शन रखना है, तभी आपका rose plant में ज़्यादा से ज़्यादा बेसल सूट निकल के आएगा। और जैसे बेसल सूट निकल के आएगा आपको पानी का भी स्प्रे कर लेना है। और आपका पुराना rose plant में बेसल सूट निकल के नहीं आ रहे हैं, यानी बेसल सूट में ही rose plant का मोटा मोटा शाखाएं निकल के आते हैं, मैच्योर शाखाएं। तो इस तरह आपका गुलाब में बेसल सूट निकल के नहीं आ रहे तो आप गुलाब को रिपोर्टिंग कर दीजिए अभी November month में। और ठीक इसी तरह ही आपको रिपोर्टिंग करना है कि आपका rose plant, hybrid rose plant का जो ग्राफ्टिंग एरिया है उसका ठीक नीचे का पोर्शन तक आपको मिट्टी के अंदर गुलाब का plant को लगा देना है। आपके साथ बात करते करते आपको रिजल्ट भी दिखा रही हूँ, rose plant का अपडेट भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, किस तरीके से मेरा plant में नया नया शाखाएं आ गए हैं। सिर्फ दो ही बार मैंने इस fertilizer को इस्तेमाल किया है। नेक्स्ट टिप्स आपको क्या करना है, आपका rose plant में जितना ही पुराना पत्तियां है वो बीमारी लगता ही लगता है, बीमारी नहीं है तो एक का दो का पत्ता छोड़ के आप rose plant का जितना ही पत्ता है पुराना पत्ता आपको काट करके हटा देना है। आप हाथ से हटाए मत करिए, आप एक सीजर ले लीजिए और सीजर के मदद से आप काट करके हटा दीजिए। और साथ साथ में आप तो आज का fertilizer दे ही रहे हो तो बहुत ही जल्दी चार से पाँच दिन के अंदर ही अंदर ही आप देखेंगे कि आपका rose plant में बहुत ही, जो rose plant का आंखें होता है वहाँ से बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आपका rose plant में न्यू न्यू शाखाएं निकाल के आ रहे हैं।
और इस टाइम और एक चीज़ आपको करना है, जो सूखे फूल है उसको भी आपको कट करके हटा देना है। और दो चीज़ आपको कंट्रोल करना है, एक तो plant को बहुत ही अच्छा से धूप लगे ऐसे जगह पे शिफ्ट कर देना है और पानी का आपको कंट्रोल करना है, क्योंकि आपका plant में एक भी पत्ता नहीं रहेगा। आप जैसे कट करके हटा देंगे तो पानी बहुत ही कम ज़रूरत होगा आपका plant में। इसके हिसाब से जैसे आपका plant में मिट्टी ड्राई हो जाए तभी आपका plant में थोड़ा सा पानी आपको दे देना है। ऐसे भी नहीं है कि बिल्कुल आपको मिट्टी को सुखा के रखना है, मिट्टी पे नमी होना चाहिए, क्योंकि मिट्टी ड्राई हो जाए तभी भी न्यू ग्रोथ में प्रॉब्लम आ जाएगा, न्यू ग्रोथ सूख जाएगा। तो गमले में लगा हुआ है rose plant का जो सॉइल है उसको आपसे मिट्टी का नमी को आपको मेंटेन करना है, ज़्यादा पानी आपको बिल्कुल भी नहीं देना है। fertilizer देने से पहले आपको मिट्टी को अच्छा तरीके से गुड़ाई कर लेना है। देखिए मिट्टी को एक से डेढ़ इंच तक आपको इस तरह गुड़ाई करना है और वीड्स तो आपको हटाना ही हटाना है। गमले का मिट्टी साफ सफाई भी आपको कर लेना है। और ये जो गुड़ाई करने का प्रोसेस है आप हर हफ्ता करिए। गुड़ाई rose plant को बहुत ही अच्छा लगता है, इससे rose plant को जड़ों में बहुत ही अच्छा तरीके से हवा भी पहुंचता है और बीमारी से भी plant बचा रहता है और फंगस के भी आना शुरू हो जाता है। तो ऐसे गुड़ाई आप करते रहेंगे तो हवा और धूप लगने के कारण में मिट्टी पे कोई फंगस लगना शुरू हो जाए तो बिना कोई फंगीसाइड से ही नेचुरल तरीके से, मतलब इस तरीके से फंगस खत्म हो जाता है। और कोई भी ड्राई चीज़ जैसे ड्राई flower हो गए, ड्राई ब्रांचेस हो गए, आपको बिल्कुल कट करके plant से अलग कर देना है। नेक्स्ट प्रोसेस में आपको दिखा रही हूँ कि कौन सा fertilizer हमको rose plant में इस टाइम देना ही देना है। तो देखिए इसमें जो fertilizer है, पहले आपको fertilizer दिखा देती हूँ, उसके बाद आपको प्रोसेस दिखाऊंगी कि इस fertilizer को किस तरीके से आपको रेडी करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक मुट्ठी गोबर का खाद यानी काउ डंग कंपोस्ट पानी में भिगो के रख दिया था। काउ डंग ऐसे एक manure होता है जिसमें भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन भी है और साथ में बहुत सारा माइक्रो एंड मैक्रो न्यूट्रिएंट भी है। काउ डंग कंपोस्ट rose plant को बहुत ही अच्छा लगता है, इसमें बहुत ही अच्छा बढ़िया तरीके से rose plant ग्रो करता है। ये जो आप ग्रीन कलर का लिक्विड देख रहे हो इसमें है लहसुन और इसमें है एलोवेरा। ये दो चीज़ें plant में, rose plant में बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है। इसमें जैसे मैंने आपको पहले मेंशन किया, इसमें rooting hormone भी है, इसमें और क्या क्या एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी है। और लहसुन गार्लिक क्या करते हैं, plant को बहुत ही अच्छा से ग्रोथ में लेके आते हैं। यानी plant में, पौधा में जो जो समस्या है ये fertilizer इस्तेमाल करने से एकदम से ठीक हो जाता है नेचुरल तरीका से, और plant से न्यू न्यू ग्रोथ भी लेके आते हैं।
तो आपको करना क्या है, आपको काउ डंग manure को एक मुट्ठी आप ले लीजिए, आधा लीटर पानी में आपको दो से तीन दिन भिगो के रख देना है। और जिस दिन आप plant में इस्तेमाल करेंगे उसी दिन आपको क्या करना है, आपको एलोवेरा ले लेना है और आपको ले लेना है गार्लिक। वीडियो पे बना रहिए, डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये दोनों चीज़ को पेस्ट बना के छान के आपको ये काउ डंग कंपोस्ट के साथ मिला देना है और बहुत ही अच्छा तरीके से plant का सॉइल में आपको अप्लाई कर देना है। काउ डंग manure के साथ जब आप एलोवेरा और लहसुन को एक साथ मिला के इस्तेमाल करेंगे, इस कंपोजिशन को आपको 20 से 25 दिन में plant में कर देना है। और आपको क्या करना है, हर 10 दिन बाद उस टाइम आपको काउ डंग कंपोस्ट नहीं लेना है, आपको सिर्फ लेना है एलोवेरा और गार्लिक। तो ये जो एलोवेरा और गार्लिक का पेस्ट बना के छान के आपको पानी के साथ मिला के भी rose plant में दे देना है। इस कंपोजिशन को आपको दे देना है हर 10 से 12 दिन का गैप में। आप देखिए जो काउ डंग के साथ मैंने जो एलोवेरा और लहसुन को मिला के इस्तेमाल करके आपको दिखाई, इसको क्या करना है, आधा लीटर पानी में हम बना लिया था इस fertilizer को। अब हमको क्या करना है, इस टोटल fertilizer को हमको पाँच लीटर पानी के साथ मिला के plant में इस्तेमाल करना है। इस तरह fertilizer को बना के आपको rose plant में डालते जाना है, rose plant का मिट्टी पे आपको डालते जाना है। और मैंने जो जो ट्रिक्स और टिप्स बताई, जो टेक केयर बताई इस fertilizer के साथ साथ, वो भी आपको फॉलो करना है। अब आपको इस fertilizer को अप्लाई करके दिखा रही हूँ। इस तरीके से आपको मिट्टी में दे देना है कि इतना ही आपको देना है कि पूरा रूट्स इस fertilizer से भीग जाए। आपको ज़्यादा भी इस्तेमाल नहीं करना है और कम भी इस्तेमाल नहीं करना है। तो November मंथ में गुलाब यानी rose plant में जो हमको न्यू न्यू शाखाएं चाहिए, बहुत सारा ग्रोथ चाहिए, तो किस तरह आपको rose plant को ग्रोथ पे लेके आना है, आज का वीडियो में आपके साथ डिटेल शेयर किया है। अब आपको दिखा रही हूँ जो fertilizer मैंने बना लिया था उसको कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखा रही हूँ। आप देखना चाहते हो तो वीडियो पे बना रही है फ्रेंड्स, आपके साथ डिटेल्स शेयर कर रही हूँ। लहसुन तो हर किचन में मिल जाता है बहुत ही आसान तरीके से, और एलोवेरा जो हम इस fertilizer में इस्तेमाल किया है, इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे garden में, मेरा garden में लगा हुआ है फ्रेश एलोवेरा, उसी से दो पत्ते एक देखिए इस तरह हम कट करके इसको इस्तेमाल करेंगे।
इस
मार्केट में जो रेडीमेड एलोवेरा जेल मिलता है उसको आपको ज़रा सा भी इस्तेमाल नहीं करना है।
आप
आपका rose plant 10 से 12 इंच गमले में लगा हुआ है तो एक plant के लिए आपको 8 से 10 लहसुन का कलिया ले लेना है। साथ में आपको ले लेना है ये जो मैंने एलोवेरा लिया है, एलोवेरा को टुकड़ा करके आपको लेना है। इससे क्या होगा, हम जो पेस्ट बना रहे हैं पेस्ट बहुत ही आसान से बन जाएगा। और लहसुन यानी गार्लिक जब हम लेंगे, गार्लिक का जो ये ड्राई छिलका है इसके साथ में तो भी ले लेना है।
तो इस तरह देखिए आपको डिटेल्स दिखा रही हूँ। देखिए कुछ कलियाँ मैंने ले लिया है, इस तरह ग्राइंडर में ले लिया है और ये जो एलोवेरा लीव्स है इसको छोटा-छोटा टुकड़ा में मैं काट कर लूँगी। और जब भी आपको plant में इस्तेमाल करना है आप साथ-साथ में बना लीजिए, उसके बाद ही तुरंत plant में इस्तेमाल करिए। आप एक दिन से दो दिन से बना के उसके बाद plant में ये जो पेस्ट बना रही हूँ गार्लिक और एलोवेरा का, इसको बना के आपको नहीं रखना है, क्योंकि इसमें जो लहसुन हम डाला है, लहसुन में जो सल्फर है उसका जो स्मेल है इसी को ही हम plant में ज़्यादातर इस्तेमाल करेंगे। इसी से ही हमारा plant में सारा समस्या गायब हो जाएगा और जो जो नया चीज़ देखने को मिलेगा सिर्फ गार्लिक के बजाय के गार्लिक का ये जो स्मेल है इसके कारण में। इसमें थोड़ा पानी का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। और देखिए अच्छे से पेस्ट बनने के बाद मैं छान लेती हूँ। छानने के बाद हमको इस्तेमाल करना है और छानने के बाद ये जो वेस्ट बच जाएगा आप दोबारा इस तरीके से इस fertilizer को बना लीजिए, नहीं तो कंपोस्ट बिन में भी आप डाल सकते हो। और नहीं तो आपके पास लिक्विड fertilizer आप साथ साथ में बना रहे हो तो उसी में भी ये पेस्ट डाल सकते हो। तो इस तरह इस fertilizer को आपको रेडी कर लेना है। अब ये जो हमने छान के लेके आई है ग्रीन कलर का जो ये जूस, इसको हमको क्या करना है, ये काउ डंग लिक्विड में मिला के plant में इस्तेमाल करना है। तो इस्तेमाल का प्रोसेस आपको पहले ही दिखा दिया डिटेल्स में। तो फ्रेंड्स आपके पास एक भी गुलाब का plant है कि देसी हो कि हाइब्रिड हो, इस तरीके से plant को आप केयर करिए। बहुत सारा न्यू न्यू शाखाएं आपका plant भर जाएगा और जितना शाखाएं निकाल के आएगा उतना ही फूल आपका plant में खिलते रहेगा। और ये fertilizer कह लीजिए कि फंगिसाइड इंसेक्टिसाइड कह लीजिए, इसके साथ साथ जो केयर आपको बताए, केयर मतलब rose plant में ज़्यादा से ज़्यादा शाखाएं निकाल के लेके आने के लिए आपको क्या क्या केयर करना पड़ेगा, इसके बारे में जो जो पॉइंट आपके साथ शेयर किया है उसको भी आप अच्छा तरीके से मेंटेन करिए तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर आप ज़रूर करा करिए। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए और भी बहुत ही अच्छा अच्छा इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलने के लिए। तो आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं और कोई नया इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening, take care and good bye.